इवनिंग का टाइम था और मैं अभी सो के उठी थी, लक्षित भी मेरे साथ था, तो ये बोला मम्मा पॉपकॉर्न बना दो। मैं तो हमारे लिए चाय बनाने लगी थी, तो फिर इसके लिए फटाफट मैंने पॉपकॉर्न बनाए और ये मैं उठा के देख रही थी बन गए क्या, फिर से पॉपअप होने लगे, उछलते हैं ना, इसलिए वापस ढक्कन लगा दिया मैंने।
एक और फुटा था।
और ये हमारे नमकीन से पॉपकॉर्न कुछ ही मिनटों में बन के तैयार हो जाते हैं बिल्कुल, और अच्छे भी लगते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं बाहर वाले से।
और
एक्टिव पॉपकॉर्न मैं नहीं लाती हूँ, जो सूखे वाले मक्की के दाने होते हैं वही लाती हूँ।
दिखाना आप अपनी कैसी करवा के आए हो, आगे से तो दिखाओ, आगे से।
आगे से नहीं दिखती है।
अच्छा साइड से दिखती है, साइड से। ये देखो भाई, इधर भी कट लगवाया और इधर भी। लक्ष्य अभी से पहले इतना फैशन, आपको अच्छा लग रहा है कट? सच में?
और चाय वाय पीने के बाद हम चल दिए थे मार्केट। और गाड़ी से हम इसलिए नहीं जाते क्योंकि शाम के टाइम में अगर आप गाड़ी लेके निकल गए तो भाई ट्रैफिक में ही फंस जाओगे।
अच्छा लक्ष्य इधर देख, इधर इधर इसमें देख, इसमें <laughs> ऐसे कैसे दिखाएगा?
लो दिखा दूंगा मैं।
नीचे रखा, ऐसे कॉल करके ऐसे दिखाएंगे। ये वाले, ये तेरी है ना,
और ये मेरा।
ये जीन्स है और ये शर्ट है और एक ये निक्कर है ना।
और यहाँ पे ये है दिल्ली की कश्मीरी मार्केट, हमारे पास में ही पड़ती है तो हम यहीं से ले आते हैं। काफ़ी टाइम सरोजनी मार्केट भी चले जाते हैं। और यहाँ से कुछ एक मैंने थोड़े बहुत फ्रूट्स भी ले लिए थे, एक दिन के लिए लेने थे क्योंकि जहाँ से हम प्रॉपर लाते हैं ना वहाँ से फिर लाने वाले थे हस्बैंड, तो मैंने एक ही दिन के लिए मंडे के लिए सोच के ले लिए थे। या संडे वाला दिन था क्योंकि मंडे को फिर लंच में भी जाते हैं ना लक्षित के, सो इसी वजह से मैंने काफ़ी कम लिए थे। और फिर हम आ गए थे घर पे वापस। ये देखिए बनाना, मैंगो, ग्रेप्स और स्ट्रॉबेरी थोड़े थोड़े ही लिए थे मैंने, और एक नारियल पानी था, क्योंकि फिर जहाँ से आप लाते हो ना वहाँ से सारी चीज़ें अच्छी मिल जाती हैं आपको, ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और यहाँ से ये क्लिप शुरू हो जाती है नेक्स्ट मॉर्निंग, मतलब मंडे मॉर्निंग। अभी तक जो आपने देखी वो संडे की थी। और सुबह सुबह मैं दीपांशु के लिए दूध गर्म किया तो वो ज़्यादा गर्म हो गया तो ठंडा कर रही थी। फिर मैंने सोचा कि ठंडा ये तो हो जाएगा, मैंने थाली के अंदर डाल दिया था, खुले बर्तन में जल्दी हो जाता है, तो दो चार बर्तन थे सिंक में। ये सुबह सुबह हो जाते हैं ना दूध के, सब्जी जो बनाई थी लंच में गई थी लक्षित के, और चाय वाय के हो जाते हैं, तो मैंने सोचा फटाफट ये बर्तन साफ़ कर लेती हूँ जब तक दूध ठंडा हो जाएगा। वही है ना, हम किचन में खड़े होते हैं लेडीज़ लोग तो एक के साथ दो काम तो कर ही लेते हैं, लगे हाथ एक दो काम तो निपटा ही देते हैं कि अब क्या खाली खड़ी रहूँगी दूध ठंडा होने की वेट में, जब तक मैं बर्तन साफ़ कर देती हूँ। और फिर मेरी ना ऐसी आदत है, जब भी मेरे को अगर एक दो बर्तन भी दिख गया ना सिंक में, मैं उसी टाइम साफ़ कर देती हूँ। ये नहीं होता कि पूरा सिंक भरने देते हैं फिर साफ़ करेंगे। और जब भी बर्तन साफ़ करती हूँ ना, सिंक हमेशा साथ में साफ़ कर देती हूँ, क्योंकि फिर मुझे ये लगता है कि बर्तन साफ़ हो गए, सिंक ऐसे कैसे रह गया, वो गंदा सा दिखता है बिल्कुल। और वही है भाई, फिर जम्स भी आ जाते हैं सच में। थोड़ा बहुत तो अपना हाइजीन का भी ध्यान रखना चाहिए। सो तो मैं साथ में ही साफ़ कर देती हूँ। मुझे ना वो सेटिस्फेक्शन सा नहीं मिलता जब तक मैं साफ़ नहीं करती हूँ। ये होता है कि कुछ रह गया, कुछ रह गया। यहाँ से भी ये एरिया पूरा प्रॉपर साफ़ करके तभी हटती हूँ। और इतने में मैंने साफ़ सफाई की, इतने में दूध भी ठंडा हो गया था। फिर ये मैंने डाल लिया दीपांशु को पिलाने के लिए।
सुबह सुबह ऐसे ही होता है, एक साथ बहुत सारे काम हो जाते हैं। फिर मैंने दीपांशु को अच्छे से गोदी में लिया, वाइप्स के साथ इसका मुंह साफ़ कर रही थी, क्योंकि रात में लार वार आ जाती है ना तो वो मुंह पे चिपक जाती है और सूखे कपड़े से फिर वो साफ़ नहीं होता, इसलिए वाइप से ना अच्छे से साफ़ हो जाता है। फिर मैंने हैंकी से पोंछ दिया था। और फिर ये मेरा और दीपांशु का टाइम था, तो मैं अच्छे से इसके लाड कर रही थी, बातें कर रही थी, धीरे धीरे दूध पिला रही थी, क्योंकि एक साथ पिलाने से फिर दीपांशु के सांस में दिक्कत होने लगती है, तो उसको धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके पिलाना पड़ता है। और फिर इसको ढकार भी दिलानी ज़रूरी होती है। तो मेरा सुबह सुबह यही चल रहा था। फिर मैं रात को ये तेल लगाने वाली थी, रात में मेरे थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं थी तो रात में नहीं लगा पाई, फिर मैंने सोचा अब लगा लेती हूँ सुबह सुबह ही। तो ये है ना नीलांबरी का आदिवासी हेयर ऑयल है, आप बताना आपने अगर यूज़ किया हो तो कैसे रिजल्ट है इसके। मैंने तो अभी पंद्रह बीस दिन हुए हैं यूज़ करते हुए, मेरे को तो दिख रहे हैं भाई पॉजिटिव रिजल्ट्स दिख रहे हैं मेरे को तो, क्योंकि बाल झड़ने ना काफ़ी हद तक कम हो गए हैं और हल्के हल्के मेरे तो शाइनिंग भी आने लगी है बालों में। सच में भाई, पता नहीं आप लोगों को बताना अगर आपने यूज़ किया है तो। बाकी मैं इसका सही सही से रिव्यू तो ना एक डेढ़ महीने बाद यूज़ करके ही दूंगी। और ये देखिए मैं बन गई थी चंपू, उसके <laughs> बाद मैं करने लगी थी क्योंकि मुझे बनाना था शाम को पनीर की भुर्जी, लक्षित ने बोला था मैं वही खाऊंगा शाम को, तो फिर मैं पनीर घर पे ही बनाती हूँ। उसके लिए मैंने दूध उबलना रख दिया था, नींबू काट के रख दिया था, और ये साइड में मैं अपने लिए बना रही थी एक ड्रिंक जो मैं डेली पीती हूँ, अजवाइन का पानी या फिर उसका सौंफ का पानी पीती हूँ। तो आज मैं बना रही थी अजवाइन का। एक गिलास पानी में एक चम्मच अजवाइन की डाली है, उसके साथ मैंने हल्का सा काला नमक डाला है और तीन चार काली मिर्चें डाली है साबुत। अब इसको उबाल लेंगे जब तक ये हाफ हो जाएगा उबलने में, हाफ गिलास हो जाएगा ना जब तक इसको उबलने देंगे। तो ये साइड में उबलता रहेगा, उधर वो दूध गर्म हो रहा है पनीर के लिए, और यहाँ पे मैं पानी गर्म कर रही थी दीपांशु के लिए क्योंकि उसकी मेडिसिन का टाइम होता है। तो जब तक ये दोनों उबलेंगे जब तक मैं दीपांशु को मेडिसिन दे के आ जाऊँगी। लगे हाथ तीन तीन काम हो गए, दवाई दे के मैं आ गई थी। और ये देखिए पानी उबल उबल के आधा हो गया है, पनीर वाला दूध भी पूरा गर्म हो गया। इसके अंदर मैंने एक नींबू डाला था, एक नींबू पूरा स्क्वीज़ किया था। ये देखिए पूरा पनीर फट के अच्छे से तैयार हो गया, बन गया ना Homemade पनीर। और मैं जब भी बनाती हूँ ना लक्षित के लिए कोई भी सब्जी बनाती हूँ, हमारे लिए बनाती हूँ, तो पनीर मैं मोस्टली टाइम घर पे ही बना लेती हूँ। तो ये तो बनानी थी भुर्जी, तो ये मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था जाली के अंदर डाल के, उसका पानी सारा निक, निकल गया था नीचे और वो काम हो गया था। उसके बाद फिर मैंने मशीन लगा दी थी कि ताकि कपड़े धुल जाएंगे आराम से। और गर्मियों के टाइम में ना यार कपड़े डेली डेली होते हैं, कई बार तो दो बार मशीन रन करनी पड़ती, सॉरी कई बार तो क्या होता है ना दो दो बार लगानी पड़ती है, इतने कपड़े हो जाते हैं, क्योंकि गुदड़ी चद्दर वगैरह रहती है दीपांशु की तो वो अलग से धुलती है फिर, और पहनने वाले कपड़े अलग से।
जब तक कपड़े धुल रहे थे तो मैंने अपना हेड वॉश भी कर लिया था और मैं अपनी ड्रिंक भी ले आई थी, जो कि नॉर्मल हल्की ठंडी हो गई थी, मतलब ठंडी नहीं गुनगुनी सी थी। तो अब मैं बैठ के वो पी रही थी और ये आके देखा मैंने पनीर, ये देखो छलनी में डाल के रख दिया था, इसका जो एक्स्ट्रा पानी था वो निकल गया, बस हल्का हल्का मॉइस्चर है इसके अंदर। और मेरे को बनानी थी भुर्जी तो मैंने ऐसे कैसे रख लिया। अगर आपको क्यूब्स बनाने, सब्जी बनानी है ना, क्यूब पनीर के क्यूब्स बना के, तो आप एक पोटली में डाल के और किसी भारी बर्तन के नीचे दबा दो तो वो पूरी शेप ले लेगा फिर, और उसके आप क्यूब काट सकते हो। बट मुझे भुर्जी बनानी थी तो मुझे ऐसे ही चाहिए था, तो इस वजह से मैंने कुछ नहीं दबाया, ऐसे ही रख लिया था जाली के अंदर। जो एक्स्ट्रा पानी था वो नीचे निकल गया था, ये देखिए थोड़ा सा ही था, ज़्यादा नहीं था। और ये मैंने डाल लिया कटोरी में, और ये डायरेक्ट नहीं डाला है, मैंने दूध से निकाल के फिर साफ पानी से धोया है इसको अच्छे से। ऐसे कैसे निकाल लोगे तो फिर नींबू की वो खटास रह जाती है, इसलिए मैंने इसको बहुत अच्छे से धोया है। और अब ये जाएगा फ्रीज में शाम तक, फिर जब शाम में सब्जी बनेगी तब निकालूंगी। और ये देखिए मेरे बाल भी सूख गए थे अच्छे से। और तेल का रिव्यू ना मैं दूंगी डेढ़ दो महीने बाद, बताती हूँ फिर इसके कैसे रिजल्ट रहे हैं। Thank you for watching guys, take care, bye bye.